चलिए देखते हैं हम मेथाड आप सब्सिटूशन से कैसे करते हैं हम इस कोशन को सब्सिटूशन इसले कहा है कि हमें यहाँ पे दिख रहा है यह चीज 1 बाइ 1 प्लस x की पावर 8 यह 10 इन्वर्स x की पावर 4 का डिरियोटिव दिख रहा है यह आपके लिए चलिए थोड़ा सब मैनेज हम कर देते हैं तो यह आप देख सकते हो that could be retain is a sign of 10 इन्वर्स x की पावर 4 इन्टू 1 बाइ 1 प्लस x की पावर 8 और x क्यूब दिख ठीक है अब देखिए let हम 10 इन्वर्स x की पावर 4 को से u place कर दे रहे हैं तो क्या हो जाएगा यह 1 अपावर 1 प्लस x की पावर 4 का square और फिर x की पावर 4 का chain rule लगेगा derivative हो तो 4 x cube dx equals to du हो जाएगा इस 4 को नीचे ले जाएगे है ना 4 हमें नहीं चाहिए अपान 4 हो जाएगा 4 हम इस तरह से बना दे रहे हैं ठीक है ताकि u और 4 में confused मत हो यह अब देखिए यह part आपका क्या हो गया du हो गया by 4 और यह आपका u हो गया तो question क्या बन गया आपका integral of sin u du by 4 1 by 4 को हम बाहर कर लेते हैं और sin का integration क्या होता है minus cos होता है तो minus 1 by 4 cos of u plus c और u तो आपका dummy variable है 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 न कोई t assume क्या होगा कोई v assume कर सकता है ठीक है तो आप उसको replace कर दीजिए original variable में तो 1 by 4 cos of u की place पे हम क्या रख दें 10 inverse x c power 4 तो that is your final answer